हाव रूफीक्स सैमसंग M21 आटोमेटिक रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर प्रॉड़ाइस आप जो है अपने सैमसंग के दिवाइस में आटो रिस्टार्ट प्रॉ तो आप दोस्तों इस वीडियो का अंतक जरू देखे मैं आपको बता हूंगा दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं ठीक है वीडियो के साथ दोस्तों अंतक बने रहे हैं सारे साथ अगर अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब् से पहले तो मैं आपको बता रहता हूं कि auto restart problem यहां पर होते क्यों कई वर दोस्तों क्या होते हैं हमां अपने device को overuse कर देते हैं ठीक है उसके वाज़े से problem आते हैं या फिर दोस्तों कई वर ऐसा भी होते हैं कि हम आपने जो device से उसमें कई सारे application install कर लेते इस्टोरेज फूल हो जाते हैं ठीक है तो उन सब के वज़सी होते हैं तो आपको क्या करना है सबसे पहले मोबाइल पर चेक करना है क्या क्या की देखें problem solve हो जाएगा अगर आप हाई gaming करते दिर तक तो दोस्तों थोरा सा उसको भी स्टॉप कर दीजिए चार्जिंग करते वक्त गेमिंग नहीं करना है तो उन सबसे भी problem आते हैं और सारे साथ दोस्तों यहाँ पर बेटरी इंडिवाइस में जाके चेक किजिए एक सेटिंग यहाँ पर दिया हुआ है ट्री डॉट्स में क्लिक करने के बार आपको पता चलेगा ट्री डॉट्स automation एंड यह option auto restart time ठीक है तो यह बटन दोस्तों आपका off होना चाहिए अगर दोस्तों यह बटन on रहेगा तो आपको दिक्कते आ सकते हैं ठीक है आपके जो mobile वो automatic restart होते रहेगा आपको problem आते रहेगा तो आपको दोस्तों simply जो है इस button को यह off कर दिना है जैसे दोस्तों आपक problem भी solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है problem को solve कर सकते हैं लेकिन दोस्तों मान लिजिए अगर आपका जो problem यह setting के वजह से नहीं हो रहा है ठीक है mobile के वजह से हो रहा है तो आप mobile software को update करें mobile software update कर लें उससे दोस्तों आपका mobile पे improvement हो जाएगा आपका जो problem में solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप आपने problem को solve कर सकते हैं इनी चांस अगर आपको दुबारा से problem आते तो general management पर जाए नीचे पर आपको मिलेगा reset and then factory data reset को ही follow कर रिजिए factory data reset करने के बाद दोस्तों सारे जो data है completely reset हो जाएगा उसके बाद phone को दोरा सा धीरे धीरे करकी use करें एक बार से install ना करें आपने सारे applications को धीरे धीरे करकी use करें तो आपका जो problem है auto restart का वो definitely fixed हो जाएगा ठीक है तो इस पास warranty है तो भी दोस्तों आप जाए शॉप के उस शॉप में जहाँ से आपने phone करीद है तो warranty के अंदर पर phone repair हो जागा या तो फिर अगर guarantee पे तो एक्सचेंज भी हो जाएगा ठीक है तो यह सारे चीज़ें हो सकते आपके साथ तो solution मैंने आपको बता दिया है उम्मीद करत वीडियो आपको वसने होगा thanks for watching